हेलो दोस्तों, welcome my YouTube channel option trading technical analysis में आप सबका स्वागत है। तो दोस्तों, अगर आप हमारे डेली एनालिसिस को फॉलो करते होंगे तो आज आप लोगों ने अच्छा खासा प्रॉफिट कमाया होगा। अब चलिए देख लेते हैं कल के दिन Bank Nifty और निफ्टी के अंदर कैसा कामकाज हो सकती है। तो देखिए दोस्तों, पहले हम देखेंगे Bank Nifty और उसके बाद देखेंगे निफ्टी। तो आप लोग देख सकते हैं हम Bank Nifty के चार्ट पर आ चुके हैं। देखिए दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को हमारा प्रेडिक्शन इंफॉर्मेटिव लगे तो लाइक करें। मैं आप लोगों को लाइक करने के लिए पहले इसलिए कहता हूं क्योंकि आप लोग लाइक करना भूल जाते हो, तो इसीलिए वीडियो को लाइक करें। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन के ऑल पे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें, जरूर क्लिक कर लें। अब चलिए देख लेते हैं कल के दिन Bank Nifty के अंदर कैसा मूवमेंट होने वाला है। देखिए दोस्तों, आज के दिन क्या हुआ। आज के दिन bank Nifty little bit gap down हुई और उसके बाद आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर पूरा का पूरा दिन क्या हुआ, गिरावट दिखाई। तो जिन्होंने एनालिसिस को फॉलो किया होगा वो लोग आज के दिन अच्छा खासा प्रॉफिट बनाया होगा। अब चलिए देख लेते हैं कल के दिन मूवमेंट कैसा रहने वाला है Bank Nifty के अंदर। तो देखिए दोस्तों, पहले हम देखेंगे वन डे का चार्ट और उसके बाद देखेंगे 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर, यानी कि इंट्राडे के बेस पर कौन कौन सा लेवल निकल के आ रही है Bank Nifty के अंदर ट्रेड करने के लिए। तो चलिए दोस्तों, अब हम चलते हैं पहले वन डे के चार्ट पर। तो देखिए दोस्तों, अब हम वन डे के चार्ट पर आ चुके हैं। आज जो कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है, एक बियरिश कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है, जिससे हमें यह इंडिकेशन मिल रहा है जो कल के दिन Bank Nifty गैप डाउन खुल सकती है। अगर आप लोगों ने आज के दिन सी होल्ड कर रखा है तो आप लोग हो जाइए यहाँ पर सावधान। कल के दिन 9:15 पे मार्केट ओपन होगी, 9:20 में अपना पोजीशन को एग्जिट कर लें। अब चलिए देख लेते हैं इंट्राडे के बेस पर कौन कौन सा लेवल निकल के आ रही है Bank Nifty के अंदर ट्रेड करने के लिए। तो चलिए दोस्तों, अब हम चलते हैं 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर। तो देखिए दोस्तों, अब हम 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर आ चुके हैं। अब चलिए देख लेते हैं कौन कौन सा लेवल इंपोर्टेंट निकल के आ रही है कल के दिन Bank Nifty के अंदर ट्रेड करने के लिए। तो देखिए दोस्तों, अगर कल के दिन bank Nifty gap up opening होती है, वो कौन सा लेवल होगा, वो होगा ये वाला लेवल, जो कि लेवल है 39,839 का। अगर इसके ऊपर गैप अप ओपनिंग होती है तभी आप लोगों को यहाँ पर कॉल बाय करना है, नहीं तो आप लोगों को अभी के मार्केट के अंदर कॉल के बारे में बिल्कुल भी नहीं सोचना है। अभी आप लोगों को एक ही स्ट्रेटजी को फॉलो करना है, कौन सा? सेल ऑन राइज का। जरा सा अप गया और यहाँ पर आप लोगों को रेड कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे तब आप लोग यहाँ पर पुट बाय करें, ठीक है। अब मान के चलिए अगर कल के दिन इस लेवल पर गैप अप ओपनिंग होती है तो आप लोगों को यहाँ पर वेट करना है, क्योंकि 40,000 का एक लेवल है एक साइकोलॉजी का, जो कि वहां से आप लोगों को कल के दिन करेक्शन देखने को मिल सकता है, क्योंकि वहां पर फ्रेश सेलर एक्टिव हो सकते हैं और आप लोगों को 40,000 के लेवल से गिरावट देखने को मिल सकता है Bank Nifty के अंदर। आप लोगों को पुट कब बाय करना है? जब इस लेवल को ब्रेकडाउन कर देगी, जो कि लेवल है 39,839 का। यहाँ पर अगर आप लोगों को रेड कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे तभी आप लोग यहाँ पर पुट बाय कर सकते हैं। और टारगेट की बात करें तो पहला टारगेट आप लोगों का यहाँ पर रह सकता है, जो कि आज का क्लोजिंग प्राइस है 39,627 का। और एसएल की बात करें तो आप लोगों को यहाँ पर छोटा सा एसएल लगाना है, जो कि लेवल होगा 39,910 का। और उसके बाद आप लोग यहाँ पर पुट साइड के तरफ सेफ जा सकते हैं। अब सपोज कर लीजिए अगर कल के दिन Bank Nifty इस लेवल पर गैप अप ओपनिंग होने के बाद अगर यहाँ पर 15 मिनट का कैंडल सस्टेन कर जाती है, एक ग्रीन कैंडल जिसके अंदर स्ट्रेंथ होनी चाहिए, तब आप लोग यहाँ पर कम क्वांटिटी के साथ कॉल बाई कर सकते हैं। हालांकि रिस्की हो सकता है, लेकिन आप लोग यहाँ पर एक बार ट्राई कर सकते हैं, कॉल बाई कर सकते हैं, वो भी कम क्वांटिटी के साथ। ठीक है दोस्तों, ये तो हो गया गैप अप वाला सिनेरियो। अब सपोज कर लीजिए अगर कल के दिन Bank Nifty गैप डाउन खुलती है, वो कौन सा लेवल होगा? वो होगा ये वाला लेवल, जो कि लेवल है 39,435 का। अगर इसके नीचे कल के दिन Bank Nifty खुलती है तो आप लोगों को अच्छा खासा गिरावट देखने को मिल सकता है Bank Nifty के अंदर। कम से कम 500 से लेकर के 600 पॉइंट तक का आप लोगों को गिरावट देखने को मिल सकता है Bank Nifty के अंदर। आप लोगों को यहाँ पर पुट कब बाय करना है? जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आएगी और यहाँ पर आप लोगों को रेड कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे तभी आप लोगों को यहाँ पर पुट बाय करना है। और ये अच्छा अपॉर्चुनिटी होगा पुट बाइंग करने का, और आप लोगों को अच्छा खासा कल के दिन प्रॉफिट देखने को मिल सकता है पुट साइड के तरफ। ठीक है दोस्तों, अब सपोज कर लीजिए कल के दिन Bank Nifty इस लेवल पर गैप डाउन खुलने के बाद इस लेवल पर सस्टेन नहीं कर पाती है और इस लेवल को फास्ट मूवमेंट के साथ यहां पर ब्रेकआउट कर देती है, तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहां पर बिल्कुल भी कॉल नहीं बाय करना है। आप लोगों को वेट करना है, इस लेवल तक आने देना है, जो कि लेवल है 39,627 का, जो कि आज का क्लोजिंग प्राइस है। क्लोजिंग प्राइस अपने चार्ट के ऊपर जरूर मार्क कर लें। जब आप लोगों को यहां पर इस लेवल पर रेड कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे तब आप लोग यहां पर पुट बाई कर सकते हैं। और एसएल की बात करें तो आप लोगों को यहां पर छोटा सा एसएल लगाना होगा, जो कि लेवल होगा 39,720 का। और टारगेट की बात करें तो टारगेट अप्रोक्सीमेट 300 से लेकर के 400 पॉइंट तक का टारगेट देखने को मिल सकता है कल के दिन Bank Nifty के अंदर। ठीक है दोस्तों, ये तो हो गया गैप अप और गैप डाउन वाला सिनेरियो। अब सपोज कर लीजिए अगर कल के दिन Bank Nifty फ्लैट खुलती है, वो कौन सा जोन होगा? वो होगा ये वाला जोन, जो कि जोन है 39,627 से लेकर के 39,435 के बीच में खुलती है। तो ऐसे कंडीशन में आप लोग ना तो कॉल बाय करें ना तो पुट बाय करें, क्योंकि अगर इस जोन में कल के दिन Bank Nifty खुलती है तो आप लोगों को फर्स्ट आवर के टाइम पर साइडवेज के अंदर फंसता हुआ दिख सकता है Bank Nifty. तो दोस्तों आशा करता हूं Bank Nifty के सारे लेवल आप लोगों को समझ में आ गई होगी। आप लोग अपने चार्ट के ऊपर ये सारे लेवल मार्क कर लें ताकि कल के दिन आप लोगों को कामकाज आ सकती है। अब चलिए देख लेते हैं निफ्टी का क्या हाल चाल है और कल के दिन निफ्टी के अंदर कैसा कामकाज हो सकती है। तो चलिए दोस्तों अब हम चलते हैं निफ्टी के चार्ट पर। तो देखिए दोस्तों अब हम निफ्टी के चार्ट पर आ चुके हैं। आज के दिन निफ्टी क्या हुई, फ्लैट खुली और उसके बाद आप लोग देख सकते हैं पूरा का पूरा दिन क्या हुआ, यहाँ पर गिरावट दिखाई। तो जिन्होंने एनालिसिस को फॉलो किया होगा वो लोग आज के दिन अच्छा खासा प्रॉफिट बनाया होगा। अब चलिए देख लेते हैं कल के दिन कैसा मूवमेंट होने वाला है निफ्टी के अंदर। तो चलिए दोस्तों पहले हम चलते हैं वनडे के चार्ट पर। तो देखिए दोस्तों अब हम वनडे के चार्ट पर आ चुके हैं। आज जो कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है एक बियरिश कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है, जिससे हमें यह इंडिकेशन मिल रहा है जो कल के दिन निफ्टी 50 गैप डाउन खुल सकती है। तो अगर आप लोगों ने आज के दिन सी होल्ड कर रखा है तो आप लोग हो जाइए यहां पर सावधान। कल के दिन 9:15 पे मार्केट ओपन होगी, 9:20 में अपना पोजीशन को एग्जिट कर लें। अब चलिए देख लेते हैं इंट्राडे के बेस पर कौन कौन सा लेवल निकल के आ रही है निफ्टी 50 के अंदर कल के दिन ट्रेड करने के लिए। तो चलिए दोस्तों अब हम चलते हैं 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर। तो देखिए दोस्तों अब हम 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर आ चुके हैं। अब चलिए देख लेते हैं कौन कौन सा लेवल इंपोर्टेंट निकल के आ रही है कल के दिन निफ्टी 50 के अंदर ट्रेड करने के लिए। तो देखिए दोस्तों अभी आप लोगों को कॉल के बारे में बिल्कुल भी नहीं सोचना है, अभी आप लोगों को फॉलो करना है सेल ऑन राइज स्ट्रेटजी का। ठीक है दोस्तों, अब चलिए देख लेते हैं अगर कल के दिन Nifty 50 gap up opening होती है वो कौन सा लेवल होगा। अभी आप लोगों को कॉल बिल्कुल भी नहीं बाय करना है जब तक इस लेवल पर नहीं आती है, जो कि लेवल है 17,365 का। सपोज कर लीजिए अगर कल के दिन इस लेवल पर गैप अप ओपनिंग होती है तब भी आप लोगों को यहां पर कॉल के बारे में बिल्कुल भी नहीं सोचना है।
आप लोगों को यहाँ पर कॉल कब बाई करना है, जब यहाँ पर 15 मिनट का कैंडल सस्टेन कर जाती है और ग्रीन कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई देती है, तब आप लोग यहाँ पर कॉल बाई कर सकते हैं, वो भी कम क्वांटिटी के साथ। और टारगेट की बात करें तो ज्यादा लंबा टारगेट नहीं रख सकते हैं आप लोग, यहाँ पर 50 से लेकर के 60 पॉइंट तक का टारगेट रख सकते हैं। अब सपोज कर लीजिए कल के दिन इस लेवल पर गैप अप ओपनिंग होने के बाद और इस लेवल को ब्रेकडाउन कर देती है, तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर इमीडिएट पुट बाई कर लेना है, क्योंकि अगर कल के दिन इस लेवल पर गैप अप ओपनिंग होती है निफ्टी 50 तो आप लोगों को अच्छा खासा गिरावट देखने को मिल सकता है निफ्टी 50 के अंदर, क्योंकि इस लेवल पर फ्रेश सेलर एक्टिव हो सकते हैं और इस लेवल से आप लोगों को कल के दिन गिरावट देखने को मिल सकता है निफ्टी 50 के अंदर। और टारगेट की बात करें तो टारगेट आप लोगों का यहां पर रह सकता है अप्रोक्सीमेट 100 से लेकर के 150 पॉइंट तक का टारगेट रह सकता है। और एसएल आप लोगों को यहां पर बिल्कुल छोटा सा एसएल लगाना है, जो कि लेवल होगा 17,410 का। और उसके बाद आप लोग सेफ पुट साइड के तरफ जा सकते हैं। दोस्तों ये तो हो गया गैप अप वाला सिनेरियो। अब सपोज कर लीजिए अगर कल के दिन निफ्टी 50 गैप डाउन खुलती है, वो कौन सा लेवल होगा? वो होगा ये वाला लेवल, जो कि लेवल है 17,110 का। अगर इसके नीचे कल के दिन निफ्टी 50 खुलती है तो आप लोगों को अच्छा खासा गिरावट देखने को मिल सकता है निफ्टी 50 के अंदर, और आप लोगों को 16,800 तक जाता हुआ दिख सकता है कल के दिन निफ्टी 50। अगर इस लेवल के नीचे कल के दिन खुलती है निफ्टी 50, आप लोगों को रिट्रेसमेंट पर ही एंट्री लेना है। जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आएगी और यहां पर आप लोगों को रेड कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे, तब आप लोग यहां पर पुट बाई कर सकते हैं। और एसएल की बात करें तो आप लोगों को यहां पर छोटा सा एसएल लगाना है, जो कि लेवल होगा 17,150 का, और उसके बाद आप लोग यहां पर पुट साइड के तरफ जा सकते हैं। अब सपोज कर लीजिए अगर कल के दिन इस लेवल पर गैप डाउन खुलने के बाद निफ्टी 50 सस्टेन नहीं कर पाती है और इस लेवल को फास्ट मूवमेंट के साथ यहां पर ब्रेकआउट कर देती है, तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को बिल्कुल भी यहां पर कॉल नहीं बाई करना है। आप लोगों को वेट करना है इस लेवल तक, जो कि लेवल होगा 17,184 का। इस लेवल तक आप लोगों को आने देना है। जब आप लोगों को यहां पर रेड कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे, तब आप लोग यहां पर पुट बाई कर सकते हैं।
और एसएल की बात करें तो आप लोगों को यहाँ पर छोटा सा एसएल लगाना होगा जो कि लेवल होगा 17,220 का। और टारगेट की बात करें तो अप्रॉक्सीमेट टारगेट आप लोगों का यहाँ पर रह सकता है पुट साइड के तरफ 100 पॉइंट का। ठीक है दोस्तों ये तो हो गया गैप अप और गैप डाउन वाला सिनेरियो। अब सपोज कर लीजिए अगर कल के दिन Nifty 50 फ्लैट खुलती है, वो कौन सा जोन होगा? वो होगा जोन 17,184 से लेकर के 17,110 के बीच में खुलती है। तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर ना तो कॉल बाय करना है ना तो पुट बाय करना है, क्योंकि अगर कल के दिन इस जोन में खुलती है तो आप लोगों को फर्स्ट आवर के टाइम पर साइडवेज के अंदर Nifty 50 फंसता हुआ दिख सकता है। तो दोस्तों आशा करता हूं Bank Nifty और निफ्टी की सारे लेवल आप लोगों को समझ में आ गई होगी। आप लोग अपने चार्ट के ऊपर ये सारे लेवल मार्क कर लें ताकि कल के दिन आप लोगों को कामकाज आ सकती है। तो दोस्तों अगर आप लोगों को हमारा प्रेडिक्शन इंफॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन के ऑल पे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें, जरूर क्लिक कर लें। अगर अभी तक आप लोगों ने मेरा Telegram चैनल नहीं ज्वाइन किया हुआ है तो जाकर के ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और प्लस चैनल के अबाउट सेक्शन में मिल जाएगा। तो तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।